हाई मैं हूँ राजू श्रेश्था और आप देख रहे हैं बॉलिवूड का बहुती इंट्रिस्टिंग बहुती इन्फोर्मेटिव चैनल जिसका नाम है जॉइन फिल्म जॉइन फिल्म में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं जिनसे की आपको आपको हर तरह के इस पर वीडियो मिलेंगे भ़ली वो फेक ऑडिशन कैसे देने जाएं इस पर भी डिटेल वीडियो अविलिबल है यह जो आप चैनल के माधियम से जो आप लोगों को बताना चाहरे है ना जॉइन फिल्म के नाम से अक्सर मैंने देखा है कि बहुत सारे जो एक्टर्स खास करके एक्टरिसेज हैं वो बहुत साथा प्रिपेर्ड नहीं होते हैं क्योंकि अक्सर जैसे मेरे इवेंट्स का मेरा बहुत काम चलता है तो हम लोग वर इंडिया मेरे इवेंट्स को लेकर जाता ही रहता हूं कई बार लड़के लड़कियां मुझे मिलते हैं कि हमको काम करना है हमको फिल्म में काम करना है मेरा ये जवाब होता है कि क्यों काम करना है तो उनका सिर्फ एक ही जवाब होता है कि हमें बहुत शौक है मुझे बहुत शौक है, मुझे बच्पन से सपना था एक्टिंग करने का, मुझे बहुत शौक है लेकिन शौक तो मुझे भी गाने का है लेकिन मैं फिल्मों में गाने नहीं गा सकता हूँ तो अभी मैं मतलब मैं घर में गाता हूँ तो मेरा जो चोटा बेटा है दस साल का वो कान बंद कर लेता है तो मुझे लगता है कि मैं बहुत अच्छा गाता हूँ तो अगर आप प्रिपेड नहीं है, मुझे बहुत शौक है, फिसके बाद आप बंबे आ जाते हैं, मुंबई आने के बाद, फिर जो भी आपके साथ उल्टा सीधा होता है, आप कुछ नहीं कर पाते हैं, फिर आप इंडिस्ट्री को बदनाम करते हैं, हमारे साथ यह हो गया, अगर आपको काम आता है और आप में टैलेंट है, तो अभी जैसे हमने डिसकस किया, कि एवेन्यू इस इतने खुल चुके हैं, कि अगर आप में टैलेंट है, तो आपको मौका मिलेगा, अगर टैलेंट नहीं है, फिर आप शॉटकट मारने की कोशिश करोगे, फिर वो नही सबके लिए खुली, अगर आप में टैलेंट है, तो क्यों नहीं? और जो डिरेक्टर्स हैं बहुत प्रिपेर्ड आते हैं अभी सेट पर, इवन आर्टिस्ट बहुत ज़्यादा प्रिपेर्ड आते हैं, कि डिरेक्टर को पता गए मेरा ये फ्रेम है, यहां मेरा ये शॉट लगना है, तो इसके बीचे मुझे एक लाइट चाहिए, तो वो आफेक्ट हो गया है काम, आजकल का जो यूथ है, वो बहुत ट्रेंड है, वरक्शॉप्स होती है, जो पहले कभी सुनने ही नहीं मिलती थी, कि बहुत फिल्म शुरू हो रही है, सीरियल चुरू हो रही है, तो पहले वरक्शॉप होगा, रीडिंग होगी, उसके बाद आप आपको कैरेक्टर समझाए जाएगा, आप उसके अंदर अपना योगदान देंगे, डिसकॉशन होगा, तो जब एक्टर, डिरेक्टर, कैमेरामेंट, राइटर, जब सेट पर आते हैं, तो सब को पता है कि क्या फिल्म बनने वाली है, क्या मूड है फिल्म का, तो आज के द परग्रेश समकर फ़ेभ Sean Comics, जब आपने श्रुबात किती ही तो सबस שמक्र थे सीनेमा फिल्म जब स्कारामेंट, सबस्क्राइब, अधर सीने, हेमें आट गए अपर फिल्म के बनने फिल्म बन सब्सक्राइब, जबाइब ऐसं सारग लोगों के लिए बहुत जादा avenues खुल गए हैं लेकिन at the same time एक उसका side effect जो मुझे इस वक्त ऐसे लग रहा है कि stardom जो है वो dilute हो गया है फेले ऐससा होता था कि सिर्फ सर्फ फिल्म होती थी तो लोग अमिज जी की बी देख रहे हैं जी तू backward मेहा की और नवी निशवल की देख रहे हैं तो सिर्फ फिल्म रोता था आज आपके पास mobile है अब मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले time में शायद हो सकता है इसा हो कि YouTube के अपने स्टार्स हों, Netflix के अपने स्टार्स हों, Amazon के अपने स्टार्स हों, पर्दों के थेटर के अलग स्टार्स हों, अब यह हो सकता है, और entertainment सिर्फ फिल्म नहीं रहा है, आज आप देखिए stand-up comedy, अपने आप इनके अपने बड़े-बड़े events, बड़े-बड़ हम हमकरी और federal स्टार्स होने प्राम् इनके अंपने आपने स्टार्स के अपन।